है हूँ है are- sia नमस्कार इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सिंगल इंप्रौण्वर्स या डबल इंपरांसफर में से कौन सा भैटर होता है उसके क्या इड्वांटेज और डिसद्वांटेज है जेनरली अगर महिल सिंगल इम्रो डालना है या डबल इम्रो डालना है यह बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है अगर महिला यंग है उसकी एश 35 से कम है उसको किसी भी तरह का कोई मेडिकल कंडिशन जैसे डाइबिटीज बीपे यह नहीं है तो वह महिला की चॉइस भी हो सकती है वह अपने प्रिफरेंस से सिंगल या डबल इम्रो ट्रांसफर करा सकते है लेकिन अगर महिला की उम्र बहुत जादा है 35 से वह महिला उपर है उससे किसी भी तरह की मेडिकल कं करने की हिस्ट्री है फैमिली में जुर्वा बच्चों की हिस्ट्री है या फिर इसके इंब्रो के का ग्रेडिंग अच्छा नहीं है उसके देथरी के इंब्रो है इन सारे कंडिशन में फिर हम सिंगल इंब्रो ट्रांसफर करने की कोशिश करते हैं सिंगल इंब्रो ट्रांस अगर आगे चलके abortion हो गया या गरपात हो गया तो psychologically रहता है कि कम से कम एक pregnancy आगे life birthday लेकिन double embryo transfer के बाद कई सारे pregnancy complications भी हो सकते हैं तो इस पात को ध्यान रखना बहुत जरूरी है आगे चलके उनको preterm pain हो सकता है प्रेगनेंसी के जो complications है जैसे एकलेंशिया प्रेकलेंशिया या बीपी शुगर बढ़ने की condition सिंगल ट्रांसफर से double embryo transfer में जाधा होती है क्योंकि अगर ट्विन प्रेगनेंसी हो गई तो यह सारे pregnancy के complications का रिस्क डबल हो जाता है इसलिए बहुत सोच समझ कर आप अपने doctor से fertility doctor से guidance लें कि आपके condition में क्या बहतर हैगा single embryo transfer कराना या double embryo transfer कराना धन्यवाद